नमस्कार दोस्तों, तो अभी तक हमने टोटल 78 क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर लिए हैं। आज हम क्वेश्चन पेपर नंबर 79 डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे पहले सवाल के साथ। पूछा गया है कि मोबाइल अदालत की अवधारणा का जनक किसे माना जाता है? तो डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम जो है इन्हें मोबाइल अदालत की अवधारणा का जनक माना जाता है। ठीक है, अब आप लोग जो है APJ अब्दुल कलाम के बारे में जानते ही होंगे, हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट रहे हैं, है ना। तो उसके बारे में डिटेल में मैं आप लोगों को बहुत ज़्यादा नहीं बताऊंगा। सेकंड क्वेश्चन पूछा है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में चुनाव आयोग को 3 सदस्यीय आयोग में बदल दिया गया था? तो ये कब बदला था? तो 1989 में। ठीक है, अब देखो चुनाव आयोग जो है या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, ये कौन से आर्टिकल में इसका वर्णन किया गया है? तो आर्टिकल 324 जो है ये आपका इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड है। ठीक है, और कौन सा पार्ट है? तो ये है पार्ट 15। तो इसी में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का वर्णन किया गया है। ठीक है, स्टेट इलेक्शन कमीशन की अगर हम बात करें तो 243 आर्टिकल जो है ना, इसमें आपको के करके जो आर्टिकल है इसमें आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का वर्णन देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो पहले जो है इसमें एक ही इलेक्शन कमिश्नर होता था, बट 1989 में एक ऑर्डर जारी किया गया था। उसके बाद जो है इसमें 2 इलेक्शन कमिश्नर्स जो है अलग से ऐड किए गए थे। ठीक है, तो टोटल मेंबर्स कितने हो गए अब? ये हो गए हैं 3। तो ये आपको याद रखना है। फिर दिया है मालवा अखबार का प्रकाशन वर्ष कौन सा है? तो मालवा अखबार जो है ये 1848 में प्रकाशित हुआ था। ठीक है, अब मालवा अखबार कौन सा है? तो देखो ये हिंदी भाषा का पहला पेपर है जो कि वर्ष 1948 में प्रकाशित हुआ था। कहाँ से? मालवा से। और एक और है ग्वालियर अखबार जो कि 1840 से प्रकाशित हुआ था, वो है मध्य प्रदेश का पहला अखबार। ठीक है, मध्य प्रदेश का अगर पहला अखबार पूछ लिया जाए तो वो है ग्वालियर अखबार, 1840 से प्रकाशित हुआ था और वो वीकली था, है ना, वीकली बोले तो साप्ताहिक। और मालवा अखबार जो है वो पहला हिंदी का जो है पेपर है, न्यूज़पेपर। ठीक है, तो ये 1848 से पब्लिश हुआ है। अगला सवाल देखते हैं, इसमें क्या बोला है कि निम्नलिखित में से किस में यज्ञों के नियमों एवं विधि विधानों का संकलन मिलता है? तो ये यजुर्वेद में जो है आपको यज्ञों के नियमों और विधि विधानों का संकलन देखने को मिल जाता है। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल है, बोला है दिल्ली सल्तनत के निम्न में से किस शासक को स्वप्नशील एवं रक्त पिपासु की संज्ञा से पुकारा जाता है? तो ये फ्रेंड्स किसको पुकारा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका डी, मतलब मोहम्मद बिन तुगलक को। ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक, तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा डी, है ना। अपनी सनक भरी योजनाओं, क्रूर कृत्यों और जनता के सुख दुख के प्रति उपेक्षित भाव रखने के कारण मोहम्मद बिन तुगलक को जो है स्वप्नशील, रक्त पिपासु तथा पागल बादशाह नामक उपाधियाँ जो है इसे दी गई है। उसके बाद अगला सवाल है कि which of the following revolutionary wrote the book Bhawani Mandir. तो ये लिखा है वी के घोष ने, है ना, वीरेंद्र कुमार घोष ने। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा सी। अगला सवाल है फ्रेंड्स, आप लोगों को इसकी जो पीडीएफ है टेलीग्राम पे मिल जाएगी, Telegram channel को ज्वाइन जरूर कीजिए। ठीक है, तो आप लोग जो है वहाँ से इसे डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। मैं इसे अपलोड कर दूंगा और टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप लोग चाहे तो Telegram channel ज्वाइन करें। और साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छा लगे, हमारी वीडियोज़ अगर आप लोगों को पसंद आ रही हो तो यूट्यूब चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल द्वारा रिंग फेंस पॉलिसी को लागू किया गया था? तो ये है वॉरेन हेस्टिंग। ठीक है, तो Warren Hasting ring fence policy जो है इसके द्वारा लाई गई थी, है ना। अगला सवाल देखते हैं, संसद के संयुक्त बैठक की अध्यक्षता निम्न में से कौन करता है ना। बोला है कि वो अमंग द फॉलोइंग प्रेसिडेंट मतलब presides over the joint sitting of the parliament. तो इसको प्रिसाइड कौन करता है? तो स्पीकर ऑफ द लोकसभा। ठीक है, तो लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वो इसको प्रिसाइड करता है, मतलब इसकी अध्यक्षता करता है। अच्छा, आप लोग मुझे बताइए कि संविधान का कौन सा आर्टिकल जो है वो जॉइंट सिटिंग से रिलेटेड है। ठीक है, आर्टिकल आप लोगों को बताना है और कौन से पार्ट में इसका वर्णन किया गया है। ठीक है, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन में दे रखा है बट मैं आप लोगों को नहीं बताऊँगा उसके बारे में। ठीक है, अगला है भारत में सूचना का अधिकार निम्न में से किस वर्ष जो है वो अस्तित्व में आया था? तो ये आया था 2005 में। ठीक है, 2005। वो आप सभी को पता ही है कि राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट कब आया था? 2005 में। इसी के तहत जो है सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन और स्टेट इन्फॉर्मेशन कमीशन जो है उसका गठन किया गया है। आप लोग बताइएगा मुझे कि सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन जो है वो आ, किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है। ठीक है, और उसमें कमेटी एक बनाई जाती है, तो कमेटी में कौन-कौन से मेंबर्स होते हैं ये आप लोगों को बताना है। ठीक है, और ये भी बताइएगा कि मध्य प्रदेश का जो स्टेट इन्फॉर्मेशन कमीशन का मुख्यालय है ये कहाँ पर स्थित है। अगला सवाल बोला है कि आर्टिकल 324 जो है वो किससे रिलेटेड है? तो ये चुनाव आयोग से, मतलब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड है। ठीक है, अच्छा आप लोग बताइएगा कि आर्टिकल 326 में किस बारे में बात की गई है। ठीक है, आप लोगों को कुछ राइट मिले ना, तो एक राइट उनमें से एक जो है 326 में भी उसका वर्णन किया गया है, तो आप लोग बताइएगा कमेंट में। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा एकमात्र पिरामिड हमेशा सीधा ही होता है? हमेशा सीधा होता है। ठीक है, तो एनर्जी का पिरामिड जो है वो हमेशा आपको जो है सीधा देखने को मिलेगा। अब देखो पिरामिड कैसा बनता है, तो ये ट्रायंगल जो दिख रहा है ना, ये इस टाइप का पिरामिड देखने को मिलता है। ठीक है, यहाँ पे अलग अलग ट्रॉफिक लेवल होते हैं। ठीक है, ये मान लीजिए कि ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है और ये फाइव है। तो इस तरह से ये ट्रॉफिक लेवल आपको देखने को मिलेंगे। अब जैसे जैसे एनर्जी फ्लो होती है ना, ठीक है, ऊपर की ओर एनर्जी का फ्लो होता है, तो ये इस लेवल में मान लीजिए कि एनर्जी जो है वो हंड्रेड परसेंट है, तो यहाँ जाएगी तो दस परसेंट कम हो जाएगी, फिर अगले लेवल पे जाएगी तो फिर से दस परसेंट कम हो जाएगी, फिर अगले लेवल पे दस परसेंट कम, तो मतलब दस परसेंट का जो एनर्जी कॉन्सेप्ट है ना, एनर्जी लॉस कॉन्सेप्ट है, वो कैसे संबंधित है, तो ये पिरामिड वाला जो स्ट्रक्चर है ना, इसी से इसका रिलेशन है। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। अगला है कि किसी प्रजाति की पारिस्थितिकी तंत्र में स्थान का पता निम्न में से किसके माध्यम से चलता है, तो ये निकेत, निकेत बोले तो नीश, ठीक है, तो ये नीश से इसका पता चलता है। तो all the biological, physical and chemical factors that are needed for a species to live are collectively called as niche, ठीक है। This is a place of species in which the ecosystem is determined. तो फ्रेंड्स ये नीश जो है ना, ये इकोलॉजिकल टर्म है, आप लोगों ने इसकी डेफिनेशन पढ़ी होगी, इसी से रिलेटेड आपको देखने को मिल जाएगा। अगला है कि यदि खाद्य जल जटिल और वैविध्यपूर्ण होगा तो पारिस्थितिकी तंत्र जो है वो किस प्रकार का होगा, तो फ्रेंड्स ये स्टेबल और बैलेंस्ड होगा, ठीक है, स्टेबल और बैलेंस्ड। फिर दिया है कि यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कौन करता है, तो ये करता है डायनामो, ठीक है, डायनेमो है ना, मतलब ये इसका काम क्या होता है, ये जो है ना मैकेनिकल एनर्जी होती है उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, ठीक है। अगला फिर दिया है निम्न में से किसका पीएच मान सर्वाधिक होता है, तो सबसे ज़्यादा जो है आपको समुद्री जल का जो पीएच वैल्यू होती है ना वो सबसे ज़्यादा देखने को मिल जाती है। तो ये जो है लगभग 8.4 के आसपास होती है इसकी वैल्यू। आपको पता ही होगा कि ज़ीरो से लेके कहाँ तक चौदह तक की वैल्यू जो है आपको पीएच स्केल पे देखने को मिल जाती है। जो सात होता है वो न्यूट्रल होता है, मतलब जो पानी होता है ना, जो जिस पोर्टेबल वाटर मतलब ड्रिंकिंग वाटर जो होता है उसका, उसकी वैल्यू कितनी होती है, सेवन के अराउंड होती है, वो न्यूट्रल होता है, ठीक है। और जो ज़ीरो अगर देख लिया जाए तो सबसे ज़्यादा एसिडिक कैरेक्टर आपको ज़ीरो दिखाएगा और फोर्टीन जो है वो सबसे ज़्यादा बेसिक कैरेक्टर आपको दिखाएगा, ठीक है। अगला सवाल पूछा है कि carnauba wax is obtained from, तो ये कहाँ से पाया जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पाम लीव्स से, ठीक है, ताड़ के पत्तों से जो है इसको प्राप्त किया जाता है। अगला है कि in which of the following medium the speed of sound is maximum, तो मैक्सिमम किस में होगी, तो फ्रेंड्स जो सॉलिड वगैरह होते हैं ना, इसमें स्पीड जो है साउंड की बहुत ज़्यादा तेज़ होती है। तो यहाँ पे आपको सॉलिड कौन सा दिख रहा है, एक तो अल्कोहल ये लिक्विड है, पारा ये भी एक प्रकार का सेमी लिक्विड होता है, फिर कांच ये सॉलिड तो है, बट एल्यूमिनियम ये मेटल हो गई, तो मेटल में तो सबसे ज़्यादा ही होगा, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, एल्यूमिनियम। अगला है कि the Strait of Hormuz connect which of the following, तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज जो है ये पर्शियन गल्फ को गल्फ ऑफ ओमान से कनेक्ट करती है, ठीक है। आप लोग मैप में एक बार देखिएगा कि ये कहाँ पर लोकेटेड है। फिर दिया है in which place of Madhya Pradesh was the Jhanda Satyagraha started in 1923, तो देखो ये स्टार्ट हुआ था जबलपुर में, है ना। आप लोग मुझे जो है इसकी पर्टिकुलर डेट बताइएगा कि ये किस दिन जो है ना ये झंडा सत्याग्रह हुआ था।
ठीक है, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट लीडर्स थे जैसे सुभद्रा कुमारी चौहान हो गया, नाथूराम मोदी हो गए, ठीक है, फिर सुभद्रा कुमारी चौहान के इसमें हस्बैंड भी पार्टिसिपेट किए थे। ठीक है, तो ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट लीडर्स है। और इसका जो स्टार्टिंग का जो सेंटर था वो था जबलपुर। बाद में जो है ना ये सत्याग्रह थोड़ा सा वीक होने लगा जबलपुर में, और धीरे धीरे जो है इसने पूरे ऑल इंडिया बेसिस पे जो है एक रिवॉल्यूशनरी मूवमेंट क्रिएट कर दिया। इसके बाद इसका केंद्र जो है वो नागपुर शिफ्ट हो गया था। ठीक है, तो मतलब नागपुर तक चला गया था हमारे यहाँ का झंडा सत्याग्रह। अच्छा चलिए आप लोग मुझे बताइए, अगर आपने हिस्ट्री मध्य प्रदेश की अच्छे से पढ़ी है तो 1923 का जो झंडा सत्याग्रह है ना, उसमें किसी एक व्यक्ति ने जो झंडा है वो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन से उठा करके नीचे फेंक दिया था और लात के नीचे उसको दबा दिया था, वो व्यक्ति कौन था? ठीक है, अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी आद्य जनजाति है? आद्य बोले तो ट्राइबल। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका गोंड। अब देखो गोंड जो है ना मध्य प्रदेश की सेकंड लार्जेस्ट ट्राइब है, पहली कौन सी है तो भील है, है ना, और इंडिया की पहली है गोंड। तो आप लोगों को ये डिफरेंस तो याद रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखना है कि सबसे नंबर वन पे कौन है, भील है। दूसरे नंबर पे कौन है, गोंड है। तीसरे नंबर पे आपको कोल देखने को मिलेगी। तो ये मध्य प्रदेश की है। अगर इंडिया की बात करें तो गोंड आपको सबसे नंबर वन पे देखने को मिलेगी। उसके बाद मध्य प्रदेश में एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स आपको देखने को मिलेंगे। तो उसमें जो है बैगा हो गया आपका, भारिया हो गया और सहरिया, ये तीन जनजातियाँ उसमें शामिल है। ठीक है, ये भी नाम आपको याद रखने हैं। फिर दिया है in which of the following places of MP quality marble mines जो है वो आपको देखने को मिलते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्लिमनाबाद। ठीक है, आप लोग बताइएगा कि जो स्लिमनाबाद जो है ना ये है कहाँ पर, ठीक है, कहाँ पर है ये आपको बताना है। फिर अगला है कि निम्नलिखित बाघ अभ्यारण्यों में से किसमें एक किला एवं संस्कृत शिलालेख के साथ गुफा मंदिर आपको देखने को मिलता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व। ठीक है, देखो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व जो है ना इसमें टाइगर्स की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है और पॉपुलेशन डेंसिटी भी सबसे ज़्यादा है टाइगर्स की ना बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में। आप लोग बताइएगा कि बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व किस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। साथ ही साथ बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व जो है ये कब बनाया गया था। ठीक है, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व की मैं बात कर रहा हूँ और साथ ही साथ आप लोग बताइएगा कि बांधवगढ़ नेशनल पार्क जो है ये कब बनाया गया था। फिर दिया है in which district of MP opium is not grown. ठीक है, ओपियम का प्रोडक्शन नहीं होता। तो देखो मंदसौर में होता है, रतलाम में होता है, नीमच में होता है, सागर में नहीं होता। और जो ओपियम का स्पेशली कंट्रीब्यूशन जो है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट देती है, तो ये मंदसौर देती है। अगला सवाल देखते हैं, बोला है कि Amarkantak is a origin of how many important rivers. ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा गलत दिया है, ये अमरकंटक की बात हो रही है। यहाँ देखो तीन रिवर ओरिजिनेट होती है, कौन कौन सी, तो एक तो नर्मदा होती है, सोन होती है और जोहिला। ठीक है, नर्मदा नदी जो है वो वेस्टर्न डायरेक्शन में फ्लो होती है और सोन नदी जो है वो नॉर्थ ईस्टर्न डायरेक्शन में, और साथ ही साथ जो आपकी जोहिला है वो आपको ईस्टर्न डायरेक्शन में फ्लो होती हुई नज़र आएगी।
फिर क्या दिया है, where is the corundum found, ठीक है, तो कोरंडम जो है वो मध्य प्रदेश में कहाँ पे पाया जाता है, तो ये पाया जाता है पीपरा और परकोटा में, ठीक है। तो सिंगरौली के आसपास जो है ये एरिया आपको देखने को मिल जाएगा। फिर क्या दिया है कि who has been appointed as the chairman of the district planning committee in Madhya Pradesh, तो ये मिनिस्टर होंगे, तो यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, आप लोग बताइएगा कि डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी जो है वो किस पर्टिकुलर आर्टिकल में लोकेटेड है संविधान के, ठीक है। और मैं उसके बारे में आपको बता दूं कि सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के बाद जो है इसे ऐड किया गया था। अगला सवाल क्या बोला है कि where is the headquarter of directorate of marketing and inspection located, तो ये फरीदाबाद में है, ठीक है। अच्छा, आप लोग बताइएगा कि फरीदाबाद है कहाँ पर, ठीक है, फरीदाबाद कहाँ पर है ये आप लोग मुझे बताइएगा। अगला है कि मध्य प्रदेश कृषि स्वामित्व अधिनियम लागू हुआ था, तो ये कब हुआ था, तो 1960 में हुआ था, ठीक है, कब हुआ था, 1960 में। फिर बोला है निम्नलिखित में से कौन सा जिला सागर संभाग का नहीं है, तो सागर संभाग का जिला नहीं है सतना, ठीक है। तो बताइए कि सतना जो है वो किस पर्टिकुलर संभाग का जिला है। अगला सवाल, मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्य मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बीपी सिंह, ठीक है, बीपी सिंह। अब देखो यहाँ पे चुनाव आयुक्तों के नाम भी दे रखे हैं। मध्य प्रदेश इलेक्शन कमीशन जो है उन्नीस सौ चौरानवे में इसका गठन किया गया था, आपको पता ही होगा। Seventy third seventy fourth constitutional amendment act आने के बाद एन बी लोहानी सबसे पहले थे और अभी प्रेजेंट में बसंत प्रताप सिंह है। अगला इसमें बोला है नरोत्तम मिश्रा किस विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं, तो किसका करते हैं, तो ये हो जाएगा दतिया, ठीक है, दतिया का। अगला सवाल है, इसमें बोला है कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है, तो ये 25 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। अच्छा, आप लोग बताइए कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस इसी दिन क्यों मनाते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से किस सॉफ्टवेयर में डेटा का जमा डेटा का जमा किया जाता है, ठीक है, in which of the following software is the data stored, तो ये कहाँ पे स्टोर किया जाता है, तो इसको डी बी एम एस बोलते हैं, ठीक है। अब डी बी एम एस का फुल फॉर्म अगर आपसे पूछ लिया जाए तो क्या होता है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम बोलते हैं इसको, ठीक है। इसमें टोटल सात लेयर आपको देखने को मिल जाती है। फिर दिया है which command can be used in the Microsoft Word program to see the uncode sorry Unicode used for a symbol और कैरेक्टर, तो ये किसका इस्तेमाल किया जाता है, तो ये हो जाएगा insert symbol. Which of the following determines the poverty line in India, ठीक है, तो ये पॉलिसी कमीशन जो है ये डिटरमाइन करता है। अगला सवाल देख लेते हैं, है ना, सॉरी जो है पावर्टी लाइन को डिटरमाइन कौन करता है, तो ये नीति आयोग करता है, ठीक है। यहाँ पे ट्रांसलेशन थोड़ा सा उल्टा सीधा दिया हुआ है। नीति आयोग बोले तो आपका national institution for transforming India, ठीक है। एक जनवरी 2015 को इसका गठन किया गया था। इसका चेयरमैन जो है वो कौन होता है, तो ये होता है भारत का प्रधानमंत्री, ठीक है। अच्छा, आप लोग बताइएगा कि जो प्लानिंग कमीशन है, है ना, उसका गठन कौन सी तारीख को किया गया था, उसके पहले चेयरमैन कौन थे। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन भारत के चुनाव आयोग का मुख्य आयुक्त नहीं रहा है, तो जो अरुणेंद्र सिंह है ये नहीं रहे हैं, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। अच्छा, आप लोग बताइएगा कि सबसे पहली लेडी इलेक्शन कमिश्नर जो है वो कौन रही है, है ना, इंडिया की, और सबसे पहला इलेक्शन कमिश्नर कौन रहा है। फिर बोला है भारत के वर्तमान नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कौन है, तो अभी प्रेजेंट में आपको गिरीश चंद्र मुर्मू देखने को मिल जाएंगे। और प्रेजेंट में अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है आप लोग बताइएगा, ठीक है। और यूपी, यूपीएससी बोल रहा हूँ, जो कैग है, कैग की बात हो रही थी ना, तो अभी प्रेजेंट में कैग तो जीसी मुर्मू है, बट कैग का वर्णन कौन से आर्टिकल में किया गया है, ये सवाल भी आप लोगों के लिए। बोला है कौन वर्तमान में यूपीएससी के अध्यक्ष है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा डॉक्टर मनोज सोनी, ठीक है। अभी हाल ही में इनको जो है अपॉइंट किया गया है। सबसे पहले अध्यक्ष का नाम था सर रॉस बार्कर, ठीक है। और स्वतंत्रता के बाद प्रथम अध्यक्ष बने थे एच के कृपलानी। उसके बाद यूपीएससी की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी रोज़ मिलियम मैथ्यू, और प्रेजेंट में कौन है, मनोज सोनी। अगला सवाल जो है उसमें बोला है कि Badami revolution is related to, तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा आपका मसाला उत्पादन से। किससे? मसाला उत्पादन से। अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है कि मृदा रहित, है ना, जल में पौधों को उगाने की विधि को किस नाम से जाना जाता है, तो इसको बोलते हैं हाइड्रोपोनिक्स, ठीक है। मतलब इसमें क्या होता है कि मिट्टी होती ही नहीं है, है ना, तो इसमें क्या है वाटर का इस्तेमाल करके ही पौधों का जो है मतलब उसकी ग्रोथ की जाती है, तो इसी को बोलते हैं हाइड्रोपोनिक्स। फिर दिया है निम्नलिखित में से कौन भूमध्य सागर का प्रकाश का स्तंभ कहा जाता है, इसको बोलते हैं स्ट्रॉम्बोली, ठीक है। अब ये स्ट्रॉम्बोली जो है ये क्या है, तो ये एक प्रकार का ज्वालामुखी है, और कैसा ज्वालामुखी है, एक्टिव ज्वालामुखी, ठीक है। अच्छा आप लोग बताइएगा कि स्ट्रॉम्बोली ज्वालामुखी कहाँ पर स्थित है, किस पर्टिकुलर कंट्री में, ठीक है। अगला है कि मानधाता का मेला मध्य प्रदेश के कौन से ज़िले से संबंधित है, तो ये है खंडवा, ठीक है। अब मानधाता नगरी आपको खंडवा में ही देखने को मिलेगी, तो खंडवा ही इसका आंसर होगा। फिर दिया है समुद्र की सतह पर छिपी वस्तु का पता लगाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो ये पेरिस्कोप का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अगला है कि मॉन्ट्रियाक्स रिकॉर्ड, ठीक है, में शामिल होने वाला भारत का प्रथम स्थल जो है वो कौन सा था, इसका नाम है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। ये कहाँ पर स्थित है, तो राजस्थान में स्थित है। अगला है कि निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करता है, तो देखो जो फाइनेंस कमीशन है इसका अपॉइंटमेंट करता है प्रेसिडेंट, सुप्रीम कोर्ट के जजेस का भी, अटॉर्नी जनरल का भी, chief minister of the state जो है ये नहीं करता, ये कौन करता है, तो गवर्नर करता है, ठीक है। अगला है, चलिए आप लोग बताइएगा कि चीफ मिनिस्टर से रिलेटेड पर्टिकुलर कौन सा आर्टिकल आपको संविधान में देखने को मिलता है। फिर दिया है सत्यमंगलम वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है, तो ये तमिलनाडु में, ठीक है। देखो एक चीज़ आप लोगों को याद रखना, एक तो नेशनल पार्क आप प्रॉपर तरीके से ज़रूर याद कीजिए, क्योंकि हर साल नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से रिलेटेड जो है आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। नेशनल पार्क हो गया, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गई, और जो टाइगर से रिलेटेड जो प्रोजेक्ट चलते हैं ना, प्रोजेक्ट टाइगर वगैरह। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि एग्ज़ाम में जो है ये आते ही आते हैं ना। फिर दिया है जल से भरे पात्र में पड़े सिक्के का उठा हुआ प्रतीत होने का कारण जो है क्या है? तो प्रकाश का अपवर्तन, मतलब रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। अगला सवाल है कि where the biological oxygen demand is high what will be the amount of dissolved oxygen. तो फ्रेंड्स यहाँ पे निम्न होगी, ठीक है। अगला सवाल है, ये B O D, C O D और ओ डी जो है अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा तो ही आपको ऐसे सवाल समझ में आएंगे, ठीक है। फिर बोला है कि निम्नलिखित में से किस व्यवस्था को अविनाशी राज्यों का विनाशी संगठन कहा जाता है? तो ये कहा जाता है फेडरल सिस्टम को, ठीक है। फेडरल सिस्टम मतलब जैसे हमारा इंडिया है ना, उसमें फेडरल पॉलिटी चलती है, सेंटर और स्टेट दोनों रूल करते हैं। सेंटर स्टेट के पास जो है ना अलग अलग रोल है, अलग अलग काम है, और जो ड्यूटीज़ है, पावर्स है, वो बटी हुई है एक दूसरे में, ठीक है। कैसे बटी है? तो लिस्ट के थ्रू बटी है ना। जो लिस्ट है आपकी सेंट्रल लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। अच्छा, आप लोग बताइएगा कि ये तीनों लिस्ट का वर्णन कौन से शेड्यूल में किया गया है। शेड्यूल बोले तो आपकी अनुसूची। फिर क्या दिया है, the Free India Centre was established by which revolutionary with the help of the German foreign ministry. इसका सही आंसर हो जाएगा एस सी बोस, बोले तो सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। फिर क्या दिया है, बोला है कि which one of the following national highway does not pass through M P, ठीक है। तो ये एन एच ट्वेंटी एट जो है वो एम पी से नहीं गुजरता। अच्छा चलिए कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता देता हूँ मैं। एन एच फोर्टी सिक्स सबसे लंबा नेशनल हाईवे है मध्य प्रदेश का, ठीक है। इसके बाद रैंक लगती है एन एच फोर्टी फोर की, है ना। और national highway sorry state highway nineteen जो है वो मध्य प्रदेश का सबसे लंबा हाईवे, ठीक है। अच्छा आप लोग बताइएगा कि एन एच फोर्टी सिक्स जो है इसकी टोटल लेंथ कितनी है। फिर अगला बोला है कि मध्य प्रदेश राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ का गठन जो है वो किस वर्ष हुआ था? तो उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था, ठीक है। अगला है मध्य प्रदेश राज्य के पुनर्गठन से पहले किस क्षेत्र में पंचायत व्यवस्था लागू नहीं थी? तो ये बुंदेलखंड में लागू नहीं थी। अगला है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कहता है कि भारत में एक चुनाव आयोग होगा? तो ये तीन सौ चौबीस कहता है, ठीक है, पार्ट फिफ्टीन में। अगला है निम्नलिखित में से कौन सी समिति केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित नहीं है? देखो इसमें राजा मन्नार कमेटी है, तेंदुलकर कमेटी, एक मिनट, संबंधित है बोला है ना, मुझे लगा नहीं है, ठीक है। तो राजा मन्नार कमेटी जो है ये आपका सेंटर स्टेट रिलेशन से संबंधित है, ठीक है। अब देखो एल एम सिंघवी कमेटी तो पंचायती राज से संबंधित थी, तेलकर, तेंदुलकर कमेटी जो है ये आपकी गरीबी से रिलेटेड थी, जेवीपी कमेटी जो है ये राज्यों के पुनर्गठन से संबंधित थी, ठीक है। तो हमारा आंसर हो जाएगा राजा मन्नार कमेटी। अब ये बनी कब थी? तो नाइनटीन सिक्सटी नाइन में तमिलनाडु सरकार ने एक तीन सदस्यीय आयोग का गठन किया जिसे राज्य संबंधों पर विचार करना था, जिसका अध्यक्ष जो है वो कौन था? पी वी राजा मन्नार। अगला है कि सरेजामी प्रथा का संबंध किससे है? तो ये भू राजस्व व्यवस्था से आपको इसका संबंध देखने को मिल जाएगा। फिर है निम्न में से किस बौद्ध संगीति के बाद बौद्ध धर्म दो भागों में विभाजित हो गया था? तो ये फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल जो थी ना, कनिष्क के समय पे कुंडल ग्राम में हुई थी, कहाँ पे? कश्मीर में। तो इसमें जो है बुद्धिस्ट सेक्ट जो है वो दो भागों में डिवाइड हो गया था। एक भाग था आपका महायान, दूसरा भाग था हिनायान, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं कि महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण जो है वो किसके द्वारा करवाया गया है? तो ये नरसिंह वर्मन प्रथम के द्वारा, ठीक है, नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट के द्वारा करवाया गया है। अगला सवाल देखते हैं, क्या बोला है कि by which of the following amendment the right to property was taken out of the fundamental rights. ये सवाल है 2019 का, ठीक है, mppsc में पूछा जा चुका है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, ठीक है। इसको जो है आर्टिकल 300 ए में जो है ऐड कर दिया गया, पहले ये आर्टिकल 19 में था, ठीक है। फिर दिया है निम्न में से किसका निर्माण कवक तथा शैवाल दोनों जीवाणु से मिलकर होता है? तो इसको बोलते हैं लाइकेन, लाइकेन, ठीक है। अगला है where is the central women agriculture institute located? तो ये भुवनेश्वर में आपको देखने को मिल जाएगा। भुवनेश्वर क्या है? तो उड़ीसा की राजधानी है। Where are the Selvas grassland found? तो सेल्वास ग्रासलैंड जो है वो अमेरिक अमेजन बेसिन में आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। कहाँ पर? अमेजन बेसिन में। आप लोग थोड़ा सा जो है ना, एक तो मध्य प्रदेश का फिजिकल मैप, इंडिया का फिजिकल मैप और थोड़ा सा वर्ल्ड मैप जो है ना फिजिकल वाला है ना, पॉलिटिकल मैप की बात नहीं कर रहा मैं, फिजिकल मैप, उसको प्रॉपर तरीके से देखिए, उससे बहुत सारे सवाल भी आपको बनेंगे। Where is the world's only floating national park located? तो ये मणिपुर में है, उसका नाम है केबुल लामजाओ, ठीक है, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। फिर अगला सवाल है कि which of the following is different than the others. तो यहाँ पे देखो प्रिंटर, स्पीकर और प्लॉटर। तो प्रिंटर क्या है? एक आउटपुट डिवाइस है, स्पीकर एक आउटपुट डिवाइस है, प्लॉटर भी एक आउटपुट डिवाइस है, बट जॉयस्टिक क्या है? एक इनपुट डिवाइस है। तो ये डिफरेंट हो जाएगी। फिर बोला है Windows XP is an example of which of the following component under the computer system. तो ये सॉफ्टवेयर है, ठीक है, बाकी ये सारे के सारे क्या है, तो ये अलग चीज़ें हो जाएगी। When was the Madhya Pradesh state election commission जो है वो कंस्टिट्यूट हुआ था? तो एक फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को जो है इसका गठन किया गया था, ठीक है, एक फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे का। चलिए आप लोग बताइए कि जो इलेक्शन कमीशन है स्टेट का वो कौन से आर्टिकल के अंतर्गत आता है, ठीक है। चंदेरी अपनी सीमाओं को साझा करता है तो किस किस से? तो एक तो मालवा से और बुंदेलखंड से, यही आंसर हो जाएगा। फिर मध्य प्रदेश में कितनी जनपद पंचायत है? तो तीन सौ से साढ़े तीन सौ। अगला है प्रियदर्शिनी पार्क कहाँ पर है? तो ये आपको कहाँ पे देखने को मिल जाएगा? तो भोपाल में। तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में प्रियदर्शिनी पार्क स्थित है। मध्य प्रदेश की प्रथम जनगणना कब हुई थी? तो फ्रेंड्स मध्य प्रदेश की जो प्रथम जनगणना है ना वो कब हुई थी? तो ये हुई थी वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक है। कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में।
याद रखिएगा, है ना। यहाँ पे आंसर जो है नहीं दिया है, वो इंडिया की पहली जनगणना थी जो कि अठारह सौ बहत्तर और अठारह सौ इक्यासी जो है आपको आंसर देखने को मिलते हैं ना। अगला है कि where is the headquarter of MP railway service commission, ये भोपाल में है। Where is the densest coal layer of Asia is located, तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा सिंगरौली में, है ना। 135 मीटर के अराउंड जो है इसकी थिकनेस देखने को मिल जाती है। What is the length of Son river, तो सोन रिवर की लेंथ कितनी है, तो सात सौ चौरासी किलोमीटर के आसपास ये देखने को मिल जाता है। फिर दिया है कि what was the MP agriculture cost and marketing commission constituted, है ना, when was बोला है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2017 में, ठीक है। तो विपणन आयोग का गठन कब किया गया था, तो ये किया गया 2017 में। फिर दिया है which of the following five year plans was aimed for growth and equity and distributive justice, तो ये नाइन्थ फाइव ईयर प्लान था ना, इसी में ये सब बातें कही गई थी। फिर दिया है which of the following is unidentical, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, क्लास, ठीक है। देखो फोर्ट्रॉन जो है वो एक लैंग्वेज है, कोबोल भी है, यूनिक्स भी है, ठीक है, बट ये क्लास नहीं है। उसके बाद जो है Hundru fall is situated on which of the following river, तो ये कहाँ पे है, तो सुवर्ण रेखा रिवर। अच्छा आप लोग बताइएगा कि स्वर्ण रेखा रिवर है कहाँ पर, है ना, किस पर्टिकुलर स्टेट में आपको ये देखने को मिल जाती है। फिर क्या दिया है अगला कि the aquatic plants growing in wet land which can be seen with naked eyes are known as, तो इसको बोला जाता है मार्कोफाइट, ठीक है। क्या बोलते हैं, मैक्रोफाइट, क्या बोलते हैं, मैक्रोफाइट। फिर दिया in which of the following five year plan fundamental duties, एक minute, in which year eleventh fundamental duty was added in the Indian constitution, तो देखो ये ऐड कब हुई थी, नाइनटीन सेवेंटी, एक मिनट इसमें, हाँ 2002 में हुई थी, ठीक है। देखो क्या होता है कि एटी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आता है 2002 में। अब ये 2002 का जो एक्ट है ये क्या लेके आता है, तो राइट टू एजुकेशन लेके आता है। राइट टू एजुकेशन जो है वह आर्टिकल 21 ए में इंक्लूड किया जाता है। उसके साथ साथ जो है ना एक फंडामेंटल ड्यूटीज़ मतलब इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटीज़ को भी ऐड किया जाता है इसी में, ठीक है, 51 ए में। The battle of Vedara took place between which of the following, तो ये किसके बीच में हुई थी, तो अंग्रेज और डच के बीच में हुई थी। फिर दिया है अशोक के प्रमुख शिलालेखों में से किस शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन आपको देखने को मिलता है, तो ये तेरहवां शिलालेख जो है ना इसमें आपको उसके युद्ध का वर्णन देखने को मिल जाएगा। फिर क्या दिया है कि निम्नलिखित में से किस के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहा जाता है, तो ये है फ्रेंड्स स्थापत्य कला बोले तो गोल्डन एरा ऑफ आर्किटेक्चर, तो ये शाहजहाँ का काल है। और पेंटिंग किसके समय पे ज़्यादा हुई है, तो जहांगीर के समय पे, ठीक है, शाहजहाँ के समय पे। अच्छा बताइए आप लोग कि शाहजहाँ ने जो है वो कौन कौन सी पर्टिकुलर बिल्डिंग्स का निर्माण करा है, ठीक है, हिस्ट्री पढ़ी है ना आपने। फिर दिया आर्म आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी, तो ये हुई थी 1875 में। आप लोग बताइए कि कहाँ पर इसकी स्थापना हुई थी। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी का निर्माण नहीं करती है, एस्चुरी का निर्माण नहीं करती, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका चंबल, ठीक है।
तो चंबल नदी नहीं करती। चंबल नदी की टोटल लंबाई कितनी है आप लोग बताइएगा, और कहाँ से इसका उद्गम होता है ये भी बताइएगा, ठीक है। फिर दिया है पांडिचेरी निम्न में से किस उच्च न्यायालय की आधिकारिता में आता है? तो ये मद्रास उच्च न्यायालय मतलब मद्रास हाईकोर्ट के अंतर्गत ये आता है। फिर दिया है which polymer is used in the manufacturing of bullet proof, मतलब यहाँ पे बुलेट प्रूफ होना चाहिए था, या बुलेटेड लिखा है प्रूफ आइटम्स, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पॉलीकार्बोनेज, ठीक है, पॉलीकार्बोनेट्स। फिर दिया निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है बताना है। तो अलकनंदा और गंगा ये देवप्रयाग में नहीं है, तो अलकनंदा और भागीरथी का संगम जो है वो देवप्रयाग में होता है। निम्नलिखित में से कौन सी एक तुंग तुंगभद्रा की सहायक नहीं है? तो ये हो जाएगा आपका भवानी, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं कि अनुसूचित जाति के लिए राष्ट्रीय आयोग के वर्तमान अध्यक्ष जो है वो कौन है? तो इनका नाम है विजय सांपला, ठीक है। अभी प्रेजेंट की बात कर रहा हूँ मैं, है ना, कुछ चेंजेस हुए हैं। तो पहले नेशनल कमीशन फॉर एससी कौन बने थे? तो ये बने थे सूरज भान, ठीक है। और ये बना था कब? तो 19 फरवरी 2004 को इसका गठन हुआ था। तो ये जो है आपको थोड़ा सा इसके बारे में जानना ज़रूरी है। मध्य प्रदेश होलकर क्रिकेट एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? तो 1941 में हुई थी। अगला है कि किस वर्ष के दौरान भारत की राष्ट्रीय जनसंख्या नीति लागू हुई थी? तो ये 2000 में हुई थी। मोहनपुरा सिंचाई परियोजना ये कहाँ पर स्थित है? तो राजगढ़ में स्थित है। फिर देखो अगला सवाल देखते हैं, जिसमें बोला है ई प्रोम का एक मेमोरी का उदाहरण है। तो ई प्रोम जो है ये प्राइमरी मेमोरी का उदाहरण, ठीक है, जो रोम होती है ना, रोम के सब टाइप से ही है। फिर दिया निम्नलिखित में से कौन सी डेटा की सबसे छोटी इकाई है जिसे कंप्यूटर प्रोसेसर संभाल सकता है? तो ये है बिट, ठीक है। तो बिट जो है ये सबसे छोटी इकाई है, आठ बिट्स मिलके एक बाइट बनाते हैं। फिर दिया संविधान संशोधन अधिनियम भा, द्वारा भारत में मतदान की न्यूनतम आयु को 21 से घटाकर 18 कर दिया गया था। कौन सा अमेंडमेंट था ये? Sixty first. भोपाल गैस त्रासदी के समय मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री जो है वो कौन था? तो ये अर्जुन सिंह, ठीक है। भोपाल गैस त्रासदी हुई कब थी आप लोग बताइए, ठीक है। मध्य प्रदेश विधानसभा के वर्तमान भवन का उद्घाटन हुआ था तो ये उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था। मध्य प्रदेश के प्रथम वित्त आयोग का कार्यकाल कितने वर्ष का था? तो कितने वर्ष का नहीं यहाँ पे पूछा, तो उन्नीस सौ छियानवे से 2001 के बीच में ये रहा है। मध्य प्रदेश को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है? तो ये 11 एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स में इसको बांटा गया है। फिर क्या बोला है, मध्य प्रदेश की प्रथम खेल नीति कब आई थी? तो 1989 में आई थी। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे और बहुत ही अभी तक जितने मैंने क्वेश्चन पेपर डिस्कस किए उसमें बहुत अच्छे सवाल मेरे को यहाँ पे देखने को मिले। तो अब आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में। इसका जो पीडीएफ है आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाएगा, बट ये आज आपको नहीं मिल पाएगा, ये मिलेगा आपको कल, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।